आज वीडियो की जो शुरुआत है कुछ अलग स्टाइल में करने जा रहा हूँ, क्योंकि आप एक ही बैकग्राउंड देख देख के बोर हुए होंगे, तो मैंने सोचा चलो एक छत का व्यू दिखा देते हैं अपना। और जो कुर्ती हम सिखाने जा रहे हैं एक Designer kurti है जिसके अंदर हमने ढाई मीटर कपड़े का यूज़ किया है। तो उसकी मदद से दोस्तों आपको मैं सिखाऊंगा किस तरीके से आप बना सकते हो। और ये मैं अपनी बहन की बना रहा हूँ और वीडियो बनाने के बाद ये कुर्ती बनाकर मैं पहना के भी दिखाऊंगा, आप उसकी फिटिंग चेक करना। और बहुत ही प्यारी ये कुर्ती का डिज़ाइन है, तो आप इसके अंदर ढाई मीटर कपड़ा लेके बहुत आराम से बना सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं और आपको ये ब्यूटीफुल कुर्ती बनाना सिखाते हैं। तो दोस्तों आप यहाँ पे देखें, ये कुर्ती मैं बना चुका हूँ, इसी को बनाना मैं आपको इस वीडियो में सिखाऊंगा। तो यहाँ पे देखें इस तरीके की इसकी गेटअप आएगी, थोड़ा घूमना तो आप देखें इस तरीके की इसकी गेटअप आएगी। तो ये कुर्ती बनाना बहुत आसानी से सीख सकते हो। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर कोई घर बैठे ऑनलाइन क्लासेस लेना चाहता है, जो कि पेड क्लासेस है, या हमारे पेपर कटिंग्स को खरीदना चाहता है, तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे आप व्हाट्सएप मैसेज करके पूरी जानकारी ले सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं और आपको ये ब्यूटीफुल कुर्ती सिखाते हैं। दोस्तों ये कपड़ा है हमारे पास, मैं आपको नाप कर दिखा देता हूँ एक बार। तो इसको हम ऐसे ओपन करेंगे, ये डबल में हमारे पास कपड़ा है, ठीक है। ये देखिए डबल फोल्ड में कपड़ा ही हमारे पास। अब मैं आपको इसका नाप के दिखा देता हूँ। इंची टेप की मदद से जब हम इसको नापेंगे तो आप ध्यान से देखें दोस्तों, ये आ रहा है हमारा एक चौबीस, तकरीबन दो सेंटीमीटर ढाई मीटर में कम है। तो जिस नाप से मैं कटिंग करने वाला हूँ स्क्रीन पे आपको वो नाप दिख जाएगा। हम इस नाप से जो है इसकी कटिंग करेंगे। अब देखिए सबसे पहले जो बाजू का नाप है ना, बाजू का कपड़ा हम यहाँ से निकाल लेंगे। देखिए इस तरीके से हम फोल्ड करेंगे और सबसे पहले मैं इसमें से बाजू को ही कटिंग कर लेता हूँ। तो यहाँ पर हम इसको ऐसे फोल्ड करेंगे, ध्यान से देखें कोहनी तक की बाजू है, और इसको हम एक बार और फोल्ड करेंगे। डबल फोल्ड होने के बाद अब दोस्तों हल्की सी प्रेस लगा लेता हूँ, क्योंकि आदत है मेरी प्रेस लगाने के बाद काफ़ी अच्छी फिनिशिंग से कटिंग हो जाती है। अब यहाँ पर एक निशान लगाते हैं। ग्यारह इंच की दोस्तों लंबाई है तो साढ़े तीन पे बाजू आलमो लेंथ ग्यारह है तो साढ़े ग्यारह पे, और इसको इस तरीके से सीधा निशान लगा लेंगे। एक निशान सीधा यहाँ लगेगा। बाजू की जो मोरी है वो रख लेते हैं दोस्तों साढ़े ग्यारह, और इसका जो साइज़ है मुड्ढे का वो है साढ़े आठ इंच, ठीक है। इसको हम इस तरीके से देंगे सेव और अब इसकी कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे सिलाई का फोल्ड करते हुए आपको कटिंग कर लेना है। नीचे की तरफ से दोस्तों आपको ऐसे कट करना है जैसे मैं कटिंग कर रहा हूँ, और जितना मार्जिन आप देना चाहते हो इस तरीके से कटिंग कर लीजिए। अब दोस्तों यहाँ पर एक कट हम लगाएंगे, एक कट हमारा ये आएगा और एक कट हमारा ये आएगा, ठीक है। उसके बाद आप इसको ऐसे करके इसके फ्रंट को जो है कटिंग कर लेंगे।
और जितना मार्जिन आपने यहाँ पे दिया है दोस्तों, इस चीज़ का ध्यान रखना, ये हमने दिया डेढ़ इंच का, इतना ही मार्जिन हम जो कमीज़ कटिंग करेंगे तो उसमें लेंगे। तो ध्यान से देखें दोस्तों, मैंने इसको डबल फोल्ड करके बंद वाली साइड अपनी तरफ रखी है और ये चार फोल्ड में है, एक दो तीन और ये चार, ठीक है। इसको मैंने अच्छी तरह प्रेस यहाँ पे लगा दिया। अब दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले मैं ऊपर की साइड में एक निशान लगा रहा हूँ, देखिए चौक आपको क्लियर दिखता होगा। यहाँ पर जो मेरा तीरा है वो साढ़े पंद्रह इंच है, तो मैं यहाँ पर आधा इंच प्लस करके सवा आठ पे निशान लगाता हूँ। उसका जो हाफ है वो मैं चार इंच एक सूत यहाँ पे निशान लगा लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों इंची टेप लेता हूँ, तकरीबन यहाँ पर मैं सत्रह इंच या अठारह इंच के आसपास एक निशान लगाऊंगा। और जो निशान मैंने यहाँ पे लगाया था, ठीक है, सेम निशान हमें यहाँ पर लगा लेना है और इस निशान को हम सीधा कर लेते हैं। ये देखिए मैंने सीधा कर लिया। अब सीधा करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ऐसे घेरा नापना है जितना भी हो, जैसे कि साढ़े बीस आ रहा है, इसका हाफ आपको इस तरीके से सवा दस पे लेना है। और लेने के बाद दोस्तों यहाँ पर हमारी सेफ पट्टी है, इसको हम इस तरीके से नीचे मिला देंगे, ठीक है, और इस तरीके से निशान उठा लेंगे, देख सकते हैं आप। अब यहाँ पर उठाने के बाद दोस्तों मैं इसको यहाँ से कटिंग कर लेता हूँ। देखिए कटिंग करने के बाद दोस्तों ये वाला हिस्सा हमारा ज़्यादा है, तो घेरा बढ़ाने के लिए हम इसको ऐसे पकड़ेंगे और ऐसे रख लेंगे, ठीक है, ध्यान से देखना। अब ये बंद वाली साइड है, तो सबसे पहले इस जगह पर हमें जितना मार्जिन लेना है, तकरीबन एक इंच का हमारा मार्जिन होगा, टोटल में आधा इंच का दबेगा। तो यहाँ पे जो है ना हमें एक इंच का ऐसे निशान लगा लेना है पूरे में, ठीक है, ये हम पूरे में निशान लगा लेते हैं। इससे दोस्तों होगा क्या कि अभी हम जो ये कपड़ा बिछाएंगे ना तो इसमें हमारी हेल्प होगी। अब देखिए ये जो निशान है इसको हमें ऐसे खींचना है, इस पे हमें इस तरीके से रखना है, ये किनारी वाली साइड आएगी, ठीक है, और इसको हम इस तरीके से रखेंगे और ये आपका खुद इस तरीके से घूमेगा। और किनारे वाली साइड आपके चारों पर एक बराबर होने चाहिए। इस तरीके से दोस्तों ये आपका घूम जाएगा, तो ये आपका पूरा का पूरा इस तरीके से एक वो बन जाएगा, जो घेरा है ना वो बढ़ जाएगा। तो यहाँ पर ये जुड़ने के बाद ऑटोमेटिक आपकी सेफ आ जाएगी। तो बस आपको यहाँ पे क्या करना है कि ये सबसे पहले इस किनारे को बिल्कुल सीधा कर लेना है। जैसे कि मेरी किनारे हल्की फुल्की टेढ़ी मेढ़ी है, इसे सीधा करके मैं अच्छी तरह सेट कर लेता हूँ। और ये वाला जो हिस्सा नहीं थोड़ा सा इस तरीके से ऐसे होगा, ठीक है। उसके बाद ये हिस्सा बिल्कुल ओके बैठ जाएगा, ठीक है। तो चलिए मैं इसे सेट कर लेता हूँ, फिर कटिंग बताता हूँ। तो इस साइड में सबसे पहले मैं ऐसे निशान लगा लेंगे और ये ना थोड़ा काउंटर से नीचे रखा है मैंने ताकि वहाँ पे अच्छी तरीके से कपड़ा आ जाए। अब यहाँ पे हम निशान लगाएंगे सबसे पहले आर्मोल लेंथ का। इस साइज़ में आर्मोल लेंथ रखेंगे हम आठ इंच, क्योंकि बैक गला छोटा है। यहाँ पे जो हमारी कमर का निशान आएगा वो आएगा दोस्तों साढ़े पंद्रह पर। दोनों निशानों को हम सीधा कर लेंगे।
देखिए इस तरीके से सीधा करने के बाद चेस्ट का नाप जो है दोस्तों वो चेस्ट का नाप रख देना है। जैसे हमारे चेस्ट का नाप है यहाँ पे साढ़े बाईस, कमर का नाप दोस्तों इसमें है बीस इंच, तो इसका आप रखेंगे दस, ठीक है। उसके बाद मार्जिन डेढ़ इंच का जो बाजू में हमने लिया था वो मार्जिन रखेंगे। देखिए ऐसे इसको हम इस तरीके से निशान लगा लेंगे। और ये निशान लगाने के बाद दोस्तों यहाँ का जो निशान है ना इस जगह पर, बस आपको यहाँ नीचे तक किनारे तक आपको ऐसे मिलाना है और बिल्कुल सेम ऐसे ले जाएंगे, ठीक है। यहाँ पर हम दोस्तों इसे कटिंग कर लेंगे। ये पूरा निशान हो गया। अब दोस्तों इस साइड के अंदर, ठीक है, ये वाला जो हिस्सा है देखिए यहाँ से आपको लंबाई नापनी है और आपका ये हिस्सा पूरा का पूरा ऑटोमेटिक गोलाई में आ जाएगा। तो ये आपको थोड़ी सी गोलाई ऊपर की तरफ दे देनी है। तो मैं इसको कटिंग करूँगा। अब आते हैं दोस्तों हम इस साइड में, जितना तीरा है दोस्तों उसका हाफ लेना है। इन यहाँ पे इंची टेप रखे रखिए, आपको सवा इंच कम करके निशान लगा देना है। फिर ऊपर आएंगे, जितना तीरा है दोस्तों उसका हाफ करके, ठीक है, देखिए जितना तीरा उसका हाफ कर देंगे। इसमें भी यहाँ से शोल्डर को डाउन कर देंगे तकरीबन पौना इंच। कंधी जो है हमारा गला डीप होगा तीन इंच, हम यहाँ पे तीन इंच का निशान लगा लेते हैं। यहाँ से जो है हमारी कंधी डाउन हो जाएगी और इन दोनों निशानों को इस निशान से मिलाएंगे और इसको इस तरीके से कटिंग निशान लगा लेंगे पहले, सॉरी कटिंग नहीं करनी। अब सबसे पहले दोस्तों ध्यान से देखें, इसको हम सीधा कट करेंगे और यहाँ से कंधी को डाउन करेंगे और अब बैक वाले पल्ले को इस तरीके से दोस्तों कटिंग करेंगे जैसे मैं कटिंग कर रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद दोस्तों यहाँ साइज़ का कट लगा लेंगे। अब नीचे तक दोस्तों बिल्कुल सेम कटिंग कर लेंगे। इसको हम अलग रख देते हैं। अब इधर वाली साइड में दोस्तों हमें पूरी लंबाई रखनी है, तो आप इसको इस तरीके से कटिंग करें और ये ऑटोमेटिक देखिए आपकी गोलाई हो जाएगी। तो आप देख सकते हैं ये आपका पूरा घेरा हो गया, इस तरीके से हो गया। बस आपको यहाँ पे क्या करना है, अभी आपको कोई फ्रंट वगैरह नहीं छाटना, अभी हम पहले इसको जोड़ेंगे। तो पहले यहाँ पे हमने कट लगा दिया। अब देखिए यहाँ पर जो गले का ब्रॉड है यहाँ पर भी हम कट लगा लेंगे। अब जो तरीका मैं आपको बता रहा हूँ बिल्कुल वैसे ही इसको यूज़ करना। तो यहाँ पर हम दो पल्ले हटा देते हैं, ठीक है, दो पल्ले लेते हैं, इसमें से भी हम एक हटा देते हैं पल्ला। अब यहाँ पर दोस्तों इसको ना ओपन करना है इस तरीके से, बीच वाले को, ये देखिए ऐसे ओपन करेंगे बीच वाले को। और ये वाला जो हिस्सा है ना इसमें हम एक पल्ला लेंगे, इसमें हम इसको इस तरीके से रखेंगे, देखिए ऐसे मिलाकर, और जैसे मिलाकर हम इसको ऐसे रखेंगे ना, गो, गोलाई में घुमाते रहेंगे तो ये ऑटोमेटिक दोस्तों आपका आ जाएगा। जो छोटा मोटा होगा बाद में कट जाएगा। फिर यहाँ सिलाई लगाकर आधा इंच के मार्जिन से, जितना हमने मार्जिन दिया था उतने मार्जिन से सिलाई लगाते हुए और ऊपर की तरफ से इसको जोड़ना है, नीचे की तरफ से नहीं जोड़ना। ये हमारा ऐसे पलट जाएगा। हम इसमें ओवरलॉक करके प्रेस भी कर लेंगे। सेम दोस्तों ये वाली जो साइड है इसको हम ऐसे रखेंगे, ठीक है, और यहाँ पर भी सिलाई लगाकर ऊपर की तरफ से इसको ऐसे कर लेंगे तो ये हमारा ऐसे जुड़ जाएगा। तो चलिए इसको मैं जोड़ लेता हूँ। सेम इसी तरीके से बैक पल्ले को भी हम जोड़ लेते हैं। तो देखिए दोस्तों मैंने यहाँ पर इसको जोड़ के ओवरलॉक कर लिया और यहाँ पे आप देखिए नीचे बैक वाला हिस्सा है, तो बैक वाले हिस्से को तो हम अलग निकाल लेते हैं। एक चीज़ ध्यान रखना, जब आप इसको जोड़ेंगे तो एक बार आपको ये ज़रूर मिला लेना है, ये इक्वल होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि जोड़ में कम ज़्यादा हो सकता है। अब हम अपना फ्रंट वाला पल्ला लेंगे, इसको हम रखेंगे इस तरीके से, और यहाँ पे ध्यान देना आपको, हमने डेढ़ इंच का ही मार्जिन दिया है, बाजू में भी डेढ़ इंच का ही रखना, क्योंकि हम बाजू उसमें पहले अटैच करने वाले हैं, इससे काफ़ी हेल्प होगी। ये कमर वाली साइड में हम एक निशान लगा लेते हैं ऐसे करके, और धीरे धीरे इसको कम करते हुए आधा इंच पे ले आएंगे। अब सेम निशान हमें दूसरी तरफ भी ऐसे उठा लेना है, इससे क्या होगा, फिटिंग करने में आसानी होगी हमें, ठीक है। अभी मैं आपको घुमा के दिखा देता हूँ। ये देखिए मैंने जो निशान लगाए हैं, ये देखिए मैं इसको डाल कर लेता हूँ और ये निशान आपका कुछ इस तरीके से जाएगा, ठीक है। अब इसको हम ऐसे रखेंगे। अब दोस्तों ये जो फ्रंट वाला हिस्सा है इसको हम यहाँ पे कटिंग करके छांट लेंगे। ये देखिए यहाँ पर हमने इसको छांट लिया। अब इसको ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद दोस्तों जो भी आपको गला बनाना है, जैसे कि मेरा सेंटर गले का ये आ रहा है, बस हमने यहाँ पे गले कटिंग करके बनाए हुए हैं पहले से पहले बुकरम के। बस आपको गले के जो ब्रॉड है इस पर इसको इस तरीके से रखना है और यहाँ पे आपको सिलाई लगानी है जैसे अपने नॉर्मल गले को बनाते हैं, और इसको पलट लेना है। ये हमारा गला बन जाएगा। बैक वाले गले को भी दोस्तों आपको इसी तरीके से करना है, लेकिन बैक वाले को पलटना नहीं है, पहले हम इसकी कंधी जोड़ेंगे। तो चलिए मशीन पे ये चल के बनाते हैं।
यहाँ पे गले को हमने बना दिया। अब इसको हम ऐसे रखेंगे और सबसे पहले जो हम इसकी कंधी को जोड़ेंगे। तो देखिए इस गले को हम ऐसे रखेंगे, गले को हम इसके बराबर इस तरीके से मिलाकर रखेंगे और कंधी को यहाँ पर जोड़ेंगे आधा इंच के मार्जिन से और इसको हम फिर कर देंगे फोल्ड इस तरीके से। तो यहाँ पे हम सिलाई लगाएंगे, एक सिलाई और लगा लें। सेम आपको इसी तरफ वाली कंधी को भी जोड़ लेना है और ओवरलॉक कर लेना है। यहाँ पे दोस्तों कंधी जोड़ के ओवरलॉक कर ली और गला पलटा के हमने ऊपर किनारे पे सिलाई लगा दी। अब इसको हम ऐसे रखते हैं, ये हमारी फ्रंट वाली साइड है, हम इसको इस तरीके से ओपन करेंगे, ठीक है। ओपन करने के बाद बाजू लेंगे हम, क्योंकि बाजू पहले अटैच करेंगे तो ये ध्यान रखना है आपको कौन सी बाजू कहाँ पे अटैच होगी, तो इसमें आपको भूलना नहीं है। ये हमारी फ्रंट साइड है तो ये वाला हिस्सा लेंगे जो हमारा आर्महोल कटा हुआ है, इसको हम इस तरीके से देखिए मिला के रखना। मैं आपको पास से दिखाता हूँ थोड़ा। ये देखिए मार्जिन बराबर रखने का फ़ायदा ये है, जब हम यहाँ जोड़ेंगे ना तो ये कट से कट मिलना चाहिए। और इसको जब हम इस तरीके से चढ़ाते हुए आएंगे तो बाजू का सेंटर आपका कंधी से इस तरीके से यहाँ पे जुड़ जाए। ये हल्का सा फ्रंट में इधर भी हो सकता है क्योंकि फ्रंट का पल्ला थोड़ा सा बड़ा होता है। उसके बाद आप इसको ऐसे घुमाते हुए जब जाएंगे दोबारा से तो यहाँ पर दोस्तों ये देखिए जो हमारा कट है, कट से कट मिल जाएगा, आपको शायद नहीं दिखेगा। ये देखिए कट आ गया और उसका ये बिल्कुल बराबर आएगा। तो हम इसको बाजू को ऐसे अटैच कर लेंगे, ये आपका ऐसे अटैच हो जाएगी। दूसरी बाजू को बिल्कुल जैसे बताया वैसे ही अटैच कर लेंगे। अटैच करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो आपका फोल्ड का है ना, इस तरीके से आप इसके बाजू को फोल्ड भी कर लेंगे। फिर मैं साइड कैसे जोड़नी है वो आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर हमने बाजू जोड़ के ओवरलॉक कर ली। अब देखिए यहाँ पर हमें साइड जोड़ना है, तो बाजू हमने फोल्ड कर ली थी, बस आपको ऐसे मिलाना है। इक्वल मार्जिन रखने का सबसे अच्छा फ़ायदा ये है कि आपको बस अपनी बाजू नापनी है, जो बाजू है और यहाँ पे सिलाई लगा के आप निशान पे लगाते हुए आएँ, वो बिल्कुल इक्वल मार्जिन से, अगर आपको निशान नहीं भी लगाना तो भी इक्वल मार्जिन से आप जोड़ते हुए इसको नीचे तक यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे। तो किस तरीके से सिलाई लगानी, चलिए मशीन पे आपको एक सिलाई लगा के दिखा देते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों मैंने सिलाई लगा दी, आप चाहे तो यहाँ पे एक लूज करने के लिए सिलाई एक्स्ट्रा लगा सकते हो। अब आपको दूसरी तरफ जो है ना, इसको भी बिल्कुल इसी तरीके से सेम स्टिच कर लेना है। उसके बाद दोस्तों नीचे वाला जो हिस्सा है इधर आपको एक बार ऐसे फोल्ड करके एक बार दोबारा से ऐसे फोल्ड कर देना और सिलाई लगा लें पूरे घेरे में। यहाँ पे आपकी कमीज़ कंप्लीट हो जाएगी। उसके बाद दोस्तों मैं गले में तुरपाई करके प्रेस लगाकर अपनी बहन को पहना के इसकी फाइनल लुक दिखाता हूँ। तो दोस्तों आप इसकी लुक देख सकते हो, ये कॉटन कपड़ा है इसलिए इस तरीके का फ्लेयर है। अगर यही आप जॉर्जेट में या किसी चीज़ में बनाते हो तो इसकी बहुत ही अच्छी दोस्तों लुक आएगी। और ये थोड़ा सा जो है ना हैवी साइज में हमने बनाया है, तो आप देख सकते हैं। इसी तरीके से आप बनाएंगे तो आप इसके नीचे से जो लुक देख सकते हैं, आप इसका घेरा देख सकते हैं।
इसी तरीके से दोस्तों इसकी फिटिंग आएगी। और आप यहाँ पे देखें प्रॉपर पूरी फिटिंग है, बहुत बढ़िया इसकी फिटिंग आएगी। तो इस तरीके से दोस्तों आप इसको बना सकते हैं। तो आपको ये कुर्ती कैसी लगी, कैसा इसका डिज़ाइन लगा, हमें कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you for watching.